Hi everyone, I am Suman Malik. So आज हम डिस्कस करने वाले हैं चैप्टर 19 का C part, conclusion of trial. A और बी हम डिस्कस कर चुके हैं, सो इससे पहले वाली वीडियो आप देख लीजिएगा। जल्दी से इसका सी पार्ट हम ख़त्म करते हैं, फिर ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। Okay, so conclusion of trial. अब दोनों पक्षों की बात सुनी जा चुकी है, कोर्ट का जो है ट्रायल ख़त्म हो गया है, अब कंक्लूजन आ रहा है। कंक्लूजन क्या रहता है? डिसीजन रहता है ऑफकोर्स। तो सेक्शन 248 एक्विटल और कन्विक्शन। अब कंक्लूजन में एंड में या तो उसको कन्विक्ट किया जाएगा, उसको मतलब सज़ा सुनाई जाएगी, या उसको छोड़ दिया जाएगा, दो ही चीज़ रहती हैं। सो, पहला सबसेक्शन देखिए, if in any case under this chapter in which a charge has been framed, इस चैप्टर के अंदर जो है अगर किसी व्यक्ति के अगेंस्ट चार्ज फ्रेम किए गए हैं, the magistrate finds the accused not guilty, और उन चार्जेस पर जो है मजिस्ट्रेट को ऐसा लगता है कि ये व्यक्ति गिल्टी नहीं है, he shall record an order of acquittal. तो कोर्ट उसके बाद उसको छोड़ देने का, एक्विट करने का ऑर्डर कर देगा। सेकेंड सबसेक्शन देखिए, where in any case under this chapter the magistrate finds the accused guilty, लेकिन अगर मजिस्ट्रेट को ऐसा लगता है कि ये व्यक्ति जो है गिल्टी प्रूव हो रहा है, but does not proceed in accordance with the provision of section 325 और 360, लेकिन मजिस्ट्रेट ने 325 या 360 की प्रोसीडिंग नहीं की है। 325 कहता है कि अगर मजिस्ट्रेट के पास पावर नहीं है सीवियर पनिशमेंट देने की, तो वो ऐसे मजिस्ट्रेट के पास मैटर भेज देता है जो एम्पावर होता है सीवियर पनिशमेंट देने के। ओके, और 360 प्रोबेशन और आ, के बात करता है कि भी गुड कंडक्ट या प्रोबेशन के बेसिस पर व्यक्ति को छोड़ देने, ये सब। अगर मजिस्ट्रेट ने 325 या 360 के सेक्शन में प्रोसीड नहीं किया है तो he shall after hearing the accused on the question of sentence, तो क्वेश्चन ऑफ सेंटेंस पर एक्यूज्ड को सुना जाएगा, मतलब कि भी उसको कितनी पनिशमेंट देनी चाहिए। लिखा होता है ना कि भी आ, कुछ ऑफेंसेस में कि भी इतने तक आप उसे पनिश कर सकते हो, तो वो डिटरमाइन करना कि उसको कितनी पनिशमेंट देनी चाहिए उस ऑफेंस के अंदर। This is the question of sentence. Pass sentence upon him according to the law. फिर ये क्वेश्चन ऑफ सेंटेंस के ऊपर सुनने के बाद कोर्ट को जैसा ठीक लगता है उसको वो उतने साल तक की पनिशमेंट सुना सकता है। नेक्स्ट देखिए third, where in any case under this chapter a previous conviction is charged under the provision of subsection 7 of section 211. अगर कोई व्यक्ति पहले भी इसी तरीके के ऑफेंस में पहले भी चार्ज हो चुका है या उसको कन्विक्शन हो चुकी है, ऑफकोर्स कन्विक्शन होगी, अगर दोबारा से वो इस तरीके का ऑफेंस करता है तो उसकी पनिशमेंट एनहेंस की जा सकती है। Okay, so where in any case under this chapter a previous conviction is charged under the provision of subsection 7 of section 211 and the accused does not admit that he has been previously convicted as alleged in the charge. और अगर वो पहले भी कन्विक्ट हुआ है लेकिन एक्यूज्ड एक्सेप्ट नहीं कर रहा है कि वो पहले भी ऐसे ऑफेंस के अंदर चार्ज हो चुका है, the magistrate may after He has convicted the said accused take evidence in respect of the alleged previous conviction. तो उसके प्रीवियस कन्विक्शन के ऊपर वो एविडेंस ले सकता है। अब नहीं एक्सेप्ट करेगा तो ऑफकोर्स एविडेंस लेकर आए जाएंगे उसके ऊपर। And shall record a finding thereon, और उन एविडेंसेस को सुनने के बाद जो भी मजिस्ट्रेट को लगता है, जो भी फाइंडिंग्स होती है वो उसको रिकॉर्ड करेगा। प्रोवाइजो देखिए, provided that no such charge shall be read out by the magistrate. अब कौन से चार्ज, अगर वो पहले भी कन्विक्ट हो चुका है तो प्रीवियस कन्विक्शन के बारे में पहले डिस्कशन नहीं होगा। कब नहीं होगा देखिए, provided that no such charge shall be read out by a magistrate, nor shall the accused be asked to plead thereto, nor shall the previous conviction be referred to by the prosecution or in any evidence adduced by it unless and until the accused has been convicted under subsection 2. जब तक subsection 2 तक, subsection 2 क्या कह रहा था कि भी उसके अगेंस्ट चार्ज प्रूव हो रहे हैं, वो गिल्टी हो रहा है, उससे पहले आप प्रीवियस कन्विक्शन के बारे में कोई भी एविडेंस या कोई भी पॉइंट रेज नहीं करोगे। क्यों? क्योंकि हो सकता है अगर आप पहले ही कोर्ट में कह दो कि ये व्यक्ति पहले भी इस तरीके के ऑफेंस में चार्ज हो चुका है, तो हो सकता है कोर्ट बायस हो जाए, कोर्ट पहले ही ये सोच ले कि हाँ उस व्यक्ति ने ये ऑफेंस किया है, तो ये बायसनेस होने से रोकने के लिए ही ये बोला गया कि जब तक आप सब सेक्शन 2 तक नहीं पहुंच जाते हो, मतलब कोर्ट, अ, केस का एंड ने, के पास नहीं आ जाते, कंक्लूजन तक आप नहीं आ जाते हो, तब तक आप प्रीवियस कन्विक्शन का पॉइंट रेज नहीं करोगे। सेक्शन 249 देखिए, एब्सेंस ऑफ कंप्लेनेंट। अब अगर कंप्लेनेंट गायब हो जाता है, एब्सेंट हो जाता है, when the proceeding have been instituted upon complaint or on any day fixed for the hearing of the case, जहाँ पर केस जो है इंस्टीट्यूट किसी कंप्लेंट के बेसिस पर अगर हुआ है और उस कंप्लेंट के बेसिस पर कोई नेक्स्ट हियरिंग रख दी गई है उसको सुनने के लिए, द कंप्लेनेंट इज एब्सेंट, और जिसने ये कंप्लेंट की थी वो एब्सेंट हो जाता है, नहीं आता है कोर्ट के अंदर। द मैजिस्ट्रेट मे इन हिज डिस्क्रिशन, तो, अ, कोर्ट की डिस्क्रिशन इच्छा रहती है, स्व इच्छा होती है कि चाहे तो वो not with notwithstanding anything herein before contained at any time before the charge has been framed discharge the accused। तो चार्ज फ्रेम होने से पहले किसी भी समय जो है वो एक्यूज को डिस्चार्ज कर सकता है, लेकिन अगर एक बार चार्ज फ्रेम हो गए फिर तो भी ट्रायल स्टार्ट होगा, लेकिन अगर चार्ज नहीं फ्रेम हुए तो उससे पहले कभी भी कोर्ट जो है उसे डिस्चार्ज कर सकता है अगर कंप्लेनेंट एब्सेंट होता है तो। सेक्शन 250 देखिए, compensation for accusation without reasonable cause. अब आप जिस व्यक्ति के खिलाफ एलिगेशंस लगा रहे थे समहाउ वो प्रूव नहीं हो पाते हैं, तो क्या होगा, तो जिस व्यक्ति ने कंप्लेंट की थी उसके ऊपर फाइन लगाया जा सकता है। ये आपका कंपनसेशन फॉर एक्यूजेशन, तो एक्यूज्ड पर्सन को, जिसको आप एक्यूज बना रहे हो ना, उसको कंपनसेट किया जाएगा।
Without reasonable cause. Okay, इसका फर्स्ट सबसेक्शन देखिए। If in any case instituted upon complaint or upon information given to a police officer or to a magistrate, अगर कोई केस uh, इंस्टीट्यूट हुआ है कंप्लेंट के बेसिस पर या कोई जानकारी के बेसिस पर जो आपने पुलिस ऑफिसर या मजिस्ट्रेट को दी है, one or more person is or are accused before a magistrate, जिसमें आप एक या एक से ज़्यादा व्यक्तियों को आप एक्यूज बना रहे हो, of any offence triable by magistrate, जो मजिस्ट्रेट के द्वारा ऑफकोर्स ट्राइबल हो, the and the magistrate by whom the case is heard discharge or acquit all or any of the accused. तो और मजिस्ट्रेट उस केस के अंदर यदि सभी एक्यूज्ड पर्सन को या किसी एक व्यक्ति जिसको भी है अगर उसको वो डिस्चार्ज या एक्विट कर रहा है, and is of opinion that there was no reasonable ground for making the accusation against them, और कोई भी रीजनेबल ग्राउंड नहीं बन पा रहा है जिस बेसिस पर उन्हें गुनहगार साबित किया जा सकता हो, और any of them, the magistrate may by his order of discharge or acquit if the person upon whom whose complaint or information the accusation was made is present, call upon him forthwith to show cause why he should not pay compensation to such accused. तो कोर्ट जो है फिर उससे जिसने एलिगेशन लगाई थी उससे पूछेगा कि भाई तुम्हें, तुम पर हम पेनल्टी फाइन क्यों ना इम्पोज करें, क्यों? क्योंकि तुमने ऐसे ऐसे एलिगेशन लगाए इन लोगों पर, किसी एक या एक से ज़्यादा व्यक्ति पर, जो प्रूव नहीं हो पा रही है। ओके, और ईच और any of the such accused when there are more than one, और if such person is not present, और अगर जो कंप्लेनेंट है या जो इन्फॉर्मेंट है वो प्रेजेंट नहीं है अगर कोर्ट के अंदर, तो क्या किया जाएगा? Direct the issue of a summon to him to appear and show cause as aforesaid. तो उसको सम्मन भेजा जाएगा और उसको कोर्ट में बुलाया जाएगा और रीज़न भी पूछा जाएगा कि अब तुम पर हम किसी तरीके का फ़ाइन क्यों ना इम्पोज करें, क्यों? क्योंकि तुमने गलत एलिगेशन इस पर लगाई जो प्रूव नहीं हो पा रही है। ओके, इसका अब सेकंड सबसेक्शन देखिए। सेकंड सबसेक्शन देखिए, the magistrate shall record and consider any cause which such complainant or informant may show. तो कंप्लेनेंट या जो इन्फॉर्मेंट है वो कारण बताएगा कि, आ, कि मैंने क्यों इस तरीके के एलिगेशन लगाए, and if is satisfied that there was no reasonable ground for making the accusation, और कोर्ट अगर कन्विंस हो जाता है कि भी हाँ ये कोई रीजनेबल ग्राउंड नहीं बन रहा है कि जिस बेसिस पर कंप्लेनेंट जो है वो इस पर एलिगेशन लगा सकता था, may for reasons to be recorded, तो ये सारे रीज़न जो है कोर्ट रिकॉर्ड करेगा। Make an order that compensation to such amount not exceeding the amount of fine he is empowered to impose. तो फाइन का क्या लिमिट रहता है, तो मजिस्ट्रेट जितना वो एम्पावर रहता है, जितनी मजिस्ट्रेट के पास पावर रहती है फ़ाइन इम्पोज करने की, वो उतने ही लिमिट तक उस पर फ़ाइन इम्पोज कर सकता है। As he may determine be paid by such complainant or informant to the accused or each or any of them. तो कंप्लेनेंट या इन्फॉर्मेंट के द्वारा वो जो फ़ाइन उस पर इम्पोज किया जाएगा वो एक्यूज को, एक या एक से ज़्यादा जितने भी हैं उन सबको वो फ़ाइन पे किया जाएगा।
थर्ड देखिए sub section, the magistrate may by the order directing payment of the compensation under sub section 2, तो मजिस्ट्रेट जब सब सेक्शन 2 के अंदर, अ, फाइन करने का वो ऑर्डर कर देगा, further order that in default of payment the person order to pay such compensation shall undergo simple imprisonment for a period not exceeding 30 days. तो अगर वो व्यक्ति कंप्लेनेंट या इन्फॉर्मेंट अगर वो फाइन नहीं पे कर पाए जो कोर्ट ने उसको ऑर्डर किया था, तो उसको नॉट एक्सीडिंग 30 डेज, 30 दिन से ज़्यादा की वो सिंपल इम्प्रिजनमेंट नहीं ले सकता, मतलब 30 डेज तक वो सिंपल इम्प्रिजनमेंट उसको दी जा सकती है। ओके, शेल वर्ड है तो इट इज़ मैंडेटरी, अगर वो फाइन नहीं पे करता है तो वो 30 दिन तक की, अ, सिंपल इम्प्रिजनमेंट उसको मिलेगी। फोर्थ देखिए, when any person is imprisonment under subsection 3, तो अगर उसको 30 दिन की वो सज़ा अगर उसे मिल गई है सिंपल इम्प्रिजनमेंट की, the provision of section 68 and 69 of the Indian Penal Code shall so far as may be apply. तो सेक्शन 68 और 69 IPC का जो है वो अप्लाई होगा, आप पढ़ लीजिएगा, अभी उसको नहीं डिस्कस करेंगे। फिफ्थ देखिए, no person who has been directed to pay compensation under this section shall by reason of such order be exempted from any civil or criminal liability in respect of the complaint made or information given by him. तो अगर बेशक से उसने, अ, जो आपका ये कंपनसेशन बेशक से उसने पे कर दिया है, इसके बावजूद इसका मतलब ये नहीं कि उसके खिलाफ कोई, अ, सिविल या क्रिमिनल लायबिलिटी नहीं बनती है। अब सपोज करें, अ, डिफेमेशन का केस उसने उसके खिलाफ किया, ठीक है ना, उसके ऊपर एलिगेशन लगाया, डिफेमेशन नहीं, कोई और उस पर एलिगेशन लगाया कि भी इस व्यक्ति ने मर्डर कराया सपोज करो, लेकिन वो चार्ज नहीं प्रूव हो पाता। ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है, ये मत कहिएगा कि murder is a severe punishment वाला है ऑफेंस, ये वो सिर्फ एक एग्जाम्पल है। तो अगर उस पर एलिगेशन लगाने के बाद वो प्रूव नहीं हो पाता है, तो इसका मतलब ये नहीं कि एक्यूज्ड के पास उसको फ़ाइन भी अगर मिल गया है या फिर वो 30 दिन का इम्प्रिजनमेंट में जा चुका है जो कंप्लेनेंट है या जो इन्फॉर्मेंट है, तो वो उस कंप्लेनेंट या इन्फॉर्मेंट के अगेंस्ट कोई सिविल या क्रिमिनल एक्शन नहीं ले सकता। वो बेशक से चाहे तो उसके खिलाफ, अ, डिफेमेशन का केस कर सकता है या उससे कंपनसेशन ले सकता है कि तुमने मुझ पर गलत एलिगेशन लगाए जिससे मेरी गुडविल ख़राब हो गई, डिसरिस्पेक्ट में हो गया, तो तुम मुझे कंपनसेट करो। तो ऑफकोर्स उसके अगेंस्ट सिविल या क्रिमिनल एक्शन भी ले सकता है। ओके, अब इसका प्रोवाइजो देखिए, provided that any amount paid to an accused person under this section shall be taken into account in awarding compensation to such person in any subsequent civil suit relating to the same matter. तो ये भी वही कह रहा है कि अगर जो कंप्लेनेंट है अगर उस पर फाइन लग चुका है, कोर्ट ने उस पर फाइन भी लगा दिया कि भी तुमने गलत एलिगेशन लगाए थे, और जो एक्यूज्ड है वो घूम के अगर उस पर कोई सिविल एक्शन ले लेता है, सिविल केस उसके अगेंस्ट लगा देता है, कंपनसेशन का लगाता है सपोज करिए, तो जो उसने फ़ाइन पे किया था एक्यूज्ड को पहले, वो फ़ाइन का अमाउंट उस सिविल एक्शन वाले अमाउंट से डिडक्ट कर दिया जाएगा। ओके, सिंपल है।
देखिए सिक्स देखिए, a complainant or informant who has been ordered under sub section 2 by magistrate of the second class to pay compensation exceeding 100 rupees. अब जो सब सेक्शन 2 के अंदर जो उसको फ़ाइन पे करने की बात की गई है, अगर वो 100 रुपये से ज़्यादा का फ़ाइन है, may appeal from an order, तो वो उसके अगेंस्ट जो है अपील में जा सकता है। As if such complainant or informant had been convicted on a trial held by such magistrate. Simple है वही, आगे कन्विक्शन अगर उसे हुआ है तो सिंपल है, वो अपील में वो जा सकते हैं। सेवेंथ देखिए, when an order for the payment of of compensation to an accused person is made in a case which is subject to appeal under sub section 6, तो ये कहता है कि आप कब वो कंपनसेशन वाला जो, जो फाइन वाला जो अमाउंट है वो अब आप कब पे कर सकते हो। When an order for the payment of compensation of an accused person is made in a case which is subject to appeal under subsection 2, अगर आप, अ, जो कंपनसेशन जो उसको दिया गया जो 100 रुपये से ज़्यादा का है जिसमें आप अपील में जा सकते हो, the compensation shall not be paid to him before the period allowed for the presentation of an appeal has been lapsed. तो आप वो फाइन वाला अमाउंट तब तक नहीं पे करोगे उस व्यक्ति को जब तक अपील करने का टाइम पीरियड ख़त्म नहीं हो जाता है, हैज़ इलेप्स्ड। और if an appeal is presented, अगर आप अपील में जा चुके हो before the appeal has been decided, या फिर अगर अपील में गए तो जब तक अपील आपकी डिसाइड नहीं हो जाती है तब तक आपको फ़ाइन का पे नहीं करना है। And where such order is made in a case which is not so subject to appeal, the compensation shall not be paid before the expiry of 1 month from the date of the order. अगर आप अपील में, उसमें अपील में जाने का प्रावधान नहीं है तो जब ऑर्डर आया है, ऑर्डर आने के एक महीने बाद ही आप उसको वो फ़ाइन का पैसा पे करोगे। ओके, एट्थ देखिए, the provision of this section apply to a summon case as well as the warrant case. तो ये जो प्रोविज़न है इस सेक्शन के, ये सम्मन केस के साथ साथ वारंट केस दोनों पर ही इक्वली अप्लाई होंगे। तो ये सारा था आपका चैप्टर 19 जो हम कवर कर चुके हैं। अगर किसी को कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा, मैं आपको आंसर करूंगी। इसके बाद देखते हैं कौन सा सेक्शन हम अब करने वाले हैं। Thank you for watching.